हेलो एब्रिवन, वेलकम टू माइ फर्स्ट वी लॉग, आज की सफर पे हम जागेश्वार धाम जाने वाले हैं, जो कि उत्रा गंड में पड़ता हैं, तो चलते हैं अपने इस सफर पे रास्ते में हम शिवा धाबा पे रुके, जो कि एक अच्छा फेमस धाबा है, जह हमने गरम गरम चाई का सेवन किया, क्योंकि ठंडा वासा बहुत था, तो इससे हमें काफी राहत मिली पीने के बाद आगे के सफर के लिए हम निकल पड़े, मुरदबाद हम पहुच चुके हैं, हम वेब मॉल के सामसे जा रहे हैं, और मुरदबाद मेरा होम टाउन भी है, चाकिश पर धाम जाने से पहले हम यहाँ पर रुकेंगे, संड़े भी हम यहाँ पर टाइम स्पेंट क करेंगे अपने कजिन्स के साथ, मुरदबाद पहुचने के बाद सबसे पहले हम फ्लेवर्स रेस्टोरेंट गए, जहांकि अपने अपने कजिन्स के साथ हम ने डिनर किया, और बहुत सारी बाते भी करी, अच्छा टाइम स्पेंट किया हम नोंके साथ, हम डिनर करने के बा कर दो कर दो कर दो अजसरा बनाथा क्योंकि मुर्दबात की स्पैसियालिट्य ए मुंकी दाल विज चले भी यह बहुत अच्छा कॉमिनेशन लोगों को ओड लगता है पर हमारे लिए एक बहुत अच्छा कॉमिनेशन है हम बहुत तेश्ची लगता रहा बाद हमने इंडिया का अक्रिविन मैच का आनंद लिया विराट को लिने अच्छे श्यतक मारा तो हमने पूरे परिवार के साथ बहुत मज़े किये फिर विये है मेरे कलागार भाई का द्रिश्य है आप देखिए सुबह सुबह जल्दी उठके सब जागिश्वर ढामजान निगने तेयार होगे हमने कुछ ताइम अपने आपको शीशे में निहारा फिर आगी के लिए प्रस्थान करती है अब हम दास्ते में चाय पी निगने लुके थे तो वहां का नजारा देखे बहुत प्रसंता हुई बहुत अच्छा लगा और इसके बाद धाम की तरफ निकल दे यह धाम का मंदिर है यह 106 शिविलिंग का मंदिर है और यह मंदिर 1500 साल पुराना है और इस मंदिर का आर्किटेक्चर इतना बढ़िया है कि आप देखते रजाएंगे जय हो जय हो शंकरा आदी देव शंकरा तेरे जाप के बिना चले ये सांस किस तरह मेरा कर्ब तू ही जान क्या बुरा है क्या भरा तेरे रास्ते पे मैं तो आँख मूंद के चला तेरे नाम की जोत ने सारा हर लिया तमस मेरा नमो नमो जिशंकरा ओले नाम शंकरा शेंद्रि लो मिनाध स्पुरे शिवाए शंकरा नमो नमो जिशंकरा ओले नाम शंकरा सुन्न देव वरे महिष्वरा यह मंदिर का मुख्खे शिव लेंगे, यह वीडियोग्राफिय और फोटोग्राफिय अलाउट तुनी थी, और हमने यह पुशिश कोगे बनाई आपकत के लिए यह जग रहे आना रहे अब वापसी का गुडग्वं वापसी में शब को भूग लगी तो परेट पूझा करने के लिए ने मैग डॉन में रोपत है मैंकडॉनल में हमने अपने पसंद के बर्गर और ओडर करें और अमें छाते हुए देखते हुए इन बच्चों ने भी बहुत आनन्द दिया बर्गर बहुत ही ज़या टेस्जी थे सब ने अपने खूप शौक से बर्गर खाए, देर बर्गर खाने के बाद अपने गुड़गाओं के रास्ते के लिए निकल पर हुआ हुआ है